दोस्तों, आप सभी ये बात जानते हो कि इस समय जीटीआरई यानी कि gas turbine research and establishment हमारे Kaveri engine के ड्राई वर्जन को पूरी तरीके से बनाकर तैयार कर चुकी है और अब इसी Kaveri engine के ड्राई वर्जन के लिए एक नए आफ्टर बर्निंग सेक्शन को बनाया जा रहा है। और जैसे ही ये नया आफ्टर बर्निंग सेक्शन बनकर तैयार हो जाएगा, उसके तुरंत बाद ही इस नए आफ्टर बर्निंग सेक्शन को ड्राई Kaveri engine के अंदर लगाया जाएगा, जिसके बाद Kaveri engine 80 किलो न्यूटन के थ्रस्ट को जनरेट कर पाएगा। लेकिन अब भारत में इस बात को लेकर बातचीत शुरू हो गई है कि हम अपने TEDBF फाइटर जेट के अंदर अपने Kaveri engine को भी तो लगा सकते हैं। इस समय भारत की तरफ से ये प्लानिंग की गई है कि हम अपने TEDBF फाइटर जेट के अंदर जनरल इलेक्ट्रिक के F414 इंजन को लगाएंगे। जो ये अमेरिका का F414 इंजन है, ये इंजन अट्ठानवे किलो न्यूटन के थ्रस्ट को जनरेट कर पाता है। लेकिन इस समय जो फ्रांस का रफाल मरीन फाइटर जेट है, उस फाइटर जेट के अंदर M एटी एट इंजन लगा हुआ है और ये एम एटी एट इंजन केवल पिछहत्तर किलो न्यूटन के ही थ्रस्ट को जनरेट कर पाता है। यानी कि अगर हमने अपने TEDBF फाइटर जेट के अंदर Kaveri इंजन को लगाया तो हमारा Kaveri इंजन हमारे TEDBF फाइटर जेट को 80 किलो न्यूटन के थ्रस्ट को दे पाएगा। वहीं पर रफाल मरीन केवल छिहत्तर किलो न्यूटन के ही थ्रस्ट को जनरेट कर पाता है, जिसका सीधा सा मतलब यह है कि जो इस समय रफाल मरीन के अंदर इंजन लगा हुआ है वो हमारे Kaveri इंजन से कम थ्रस्ट को जनरेट कर पाएगा। ऐसे भी हम अपने TEDBF फाइटर जेट के अंदर दो इंजनों का इस्तेमाल करने वाले हैं, जिस कारण गड़बड़ होने के चांसेस बहुत ही ज्यादा कम होंगे। TEDBF फाइटर जेट के अंदर स्वदेशी इंजन लगे होने का सबसे बड़ा फायदा हमको यह होगा कि हमको अमेरिका के ऊपर निर्भर नहीं रहना पड़ेगा और हमारे TEDBF फाइटर जेट की कीमत भी काफी ज्यादा कम हो जाएगी, जिसका एक फायदा हमको यह भी होगा कि हमको भविष्य में TEDBF फाइटर जेट को एक्सपोर्ट करने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। ऐसा मैं इसलिए भी बोल रहा हूं क्योंकि अगर हम अपने TEDBF फाइटर जेट के अंदर जनरल इलेक्ट्रिक के F414 इंजन का इस्तेमाल करते हैं और हम अपने TEDBF फाइटर जेट को भविष्य में एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो उसके लिए पहले हमको अमेरिका की परमिशन लेनी होगी। लेकिन अगर हमारे TEDBF फाइटर जेट में स्वदेशी इंजन लगा होगा तो किसी देश की किसी भी प्रकार की हमको परमिशन की जरूरत नहीं पड़ेगी। इस समय देखा जाए तो हमारी नौसेना का ये प्लान है कि भविष्य में हम अपने पास 100 के आसपास TEDBF फाइटर जेट को रखने वाले हैं। दो TEDBF फाइटर जेट का मतलब यह है कि हमको 200 इंजन की जरूरत पड़ने वाली है और अगर हम अपने TEDBF फाइटर जेट के अंदर Kaveri इंजन को ही लगाते हैं तो हम 200 इंजन को भारत के अंदर ही बनाएंगे, जिसके लिए भारत के अंदर एक ऐसा इकोसिस्टम बन जाएगा जिसके बाद हम Kaveri इंजन को काफी तेजी से भारत के अंदर ही बनाकर तैयार कर सकेंगे। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि हमको TEDBF fighter jet के अंदर Kaveri engine को लगाना चाहिए या फिर आपका ये मानना है कि हमको अपने TEDBF fighter jet के अंदर अमेरिका के F414 इंजन को ही लगाना चाहिए? इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.